नमस्कार, मैं ज्योति वर्मा, आप देख रहे हैं ANTV. Kulbhushan Jadhav मामले में pakistan को बड़ा झटका लगा है। भारत की अपील पर अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ने kulbhushan Jadhav की फांसी पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि pakistan ने जाधव को भारतीय जासूस बताकर फांसी की सजा सुनाई थी। भारत ने international court में इस मसले को बेहद गंभीरता और ठोस प्रमाणों के साथ उठाया है। kulbhushan Jadhav अभी तक pakistan की जेल में बंद हैं, परंतु अब pakistan जाधव को तब तक फांसी नहीं दे सकता जब तक कि अंतर्राष्ट्रीय अदालत इस पर कोई फैसला न सुना दे।
pakistan की सैन्य अदालत ने भारत के पूर्व नौसैनिक kulbhushan Jadhav को जासूसी के आरोप में फांसी की सजा सुनाई थी। आपको बता दें कि kulbhushan Jadhav साल उन्नीस सौ इक्यानवे में नौसेना में अधिकारी के तौर पर कमीशन किए गए थे और दो हज़ार तेरह में रिटायर हो गए। भारत के मुताबिक जाधव का कार्गो बिजनेस है और वो ईरान के चाबहार बंदर से pakistan के कराची तक कार्गो लेकर आते थे। pakistan ने जाधव को पाकिस्तानी जलसीमा में पकड़ा और जासूस बताकर कब्जे में ले लिया। यही नहीं बल्कि पिछले एक साल से kulbhushan को कहां रखा गया ये भी किसी को नहीं बताया। जहां एक तरफ जाधव के खिलाफ पाकिस्तानी मिलिट्री कोर्ट में कब सुनवाई हुई इसकी जानकारी भी किसी को नहीं दी गई। वहीं दूसरी ओर pakistan के विदेशी मामलों के सलाहकार सरताज अजीज भी यह कह चुके हैं कि kulbhushan के खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं है। भारत ने पंद्रह से ज़्यादा बार kulbhushan Jadhav को कानूनी मदद देने के लिए counselor एक्सेस की मांग की है, लेकिन pakistan ने इसकी मंजूरी नहीं दी, जिसके बाद भारत ने यह मुद्दा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में उठाया, जिस पर न्यायालय ने pakistan को सख्त निर्देश दिए हैं कि वो ऐसा कोई कदम ना उठाए जिससे भारत या kulbhushan Jadhav के अधिकारों को ठेस पहुंचे।
हैग में स्थित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने इस मसले में pakistan से यह सुनिश्चित करने को कहा है कि kulbhushan Sudhir Jadhav को सभी विकल्पों पर जांच करने से पहले फांसी ना दी जाए। international court के इस फैसले को भारत की एक बड़ी कूटनीतिक सफलता के तौर पर देखा जा रहा है। इस फैसले के बाद हो सकता है जाधव को pakistan में कानूनी मदद मिल जाए। हमारी इस खबर में फिलहाल इतना ही। दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।